प्यारे बच्चों, क्लास इलेवेंथ चार ग्यारह दो हज़ार तेईस को आपका भूगोल विषय का WEEKLY TEST हुआ था और इसका मैंने आंसर बताया भी था और ये भी कहा था कि JCERT द्वारा आंसर की भेजा जाता है। तो JCERT ने आज सुबह ही आंसर की भेज दिया है। उसका आंसर की भेजने का उद्देश्य यही है कि जिन विद्यालयों में भूगोल के शिक्षक नहीं हैं वहाँ के शिक्षक आंसर की के जरिए बच्चों का मूल्यांकन कर सकते हैं कॉपी का, इसीलिए JCERT आंसर की भेजता है। और आप लोगों को ये भी कहा था कि आप क्रोम ब्राउज़र में drgp82 लिख कर सर्च कीजिएगा तो वहाँ आपको दीपक कुमार लिखा हुआ मिलेगा, उसको आप क्लिक कीजिएगा तो आपको ये जो नोट्स है वो आपको पीडीएफ फॉर्मेट में मिल जाएगा। तो वहाँ से भी आप इसको देख के उतार सकते हैं और वीडियो से भी उतार सकते हैं। तो देर न करते हुए आपसे रिक्वेस्ट है कि चैनल पर पहली बार है तो ज़रूर सब्सक्राइब कर ले। तो चलिए आज हम लोग कुछ नया सीखते हैं। तो ये JCERT द्वारा भेजा गया आंसर की है, जिसमें आपका पहला क्वेश्चन था, उस तत्व की पहचान कीजिए जो जलीय चक्र का भाग नहीं है। तो इसका आंसर है जल योजन, मैंने भी यही बताया था। दूसरा है, लवणता को प्रति समुद्री जल में घुले हुए नमक की मात्रा से व्यक्त किया जाता है, तो यहाँ आंसर हो जाएगा एक हज़ार ग्राम। तीसरा है, निम्नलिखित उच्चावचन मंडल सागरीय बेसिन की विशेषताएं हैं। तो यहाँ पहला में है महाद्वीपीय ढाल, दूसरा में है महाद्वीपीय मग्न तट, तीसरा है गहरे सागरीय मैदान और चौथा है महासागरीय गर्त। तो यहाँ पर क्वेश्चन है कि तट से सागर की ओर जाने पर सही अनुक्रम होता है, तो सही अनुक्रम जो होता है वो क्या है? तो यहाँ सी ऑप्शन है, पहले दो होगा, फिर एक, फिर तीन, फिर चार। मतलब पहले दो होगा ये, फिर दो के बाद आपका है एक, मतलब पहले दो होगा महाद्वीपीय मग्न तट, फिर एक होगा महाद्वीपीय ढाल, फिर आपका तीसरा है गहरे सागरीय मैदान होगा और चौथा महासागरीय गर्त होगा। तो इसीलिए यहाँ लिखा है दो एक तीन चार, तो सी ऑप्शन सही है। चौथा है उच्चतम लवणता मिलती है तो वार्न झील में। फिर है सारगैसो सागर स्थित कहाँ है? तो अटलांटिक महासागर के मध्य में। छठा है वृहद ज्वार के समय सूर्य, चंद्रमा एवं पृथ्वी की स्थिति होती है तो एक रेखीय, मतलब एक सीधा में तीनों आ जाता है, इस तरह एक सीधा में आ जाता है। सातवां है ज्वार भाटा के निर्माण के लिए कौन सा बल उत्तरदायी नहीं है? तो यहाँ आंसर दिया है कोरियोलिस बल। आठवां है स्वेल क्या है? तो विकसित तरंग है। नौवां है भारत में वन्य जीव सुरक्षा अधिनियम निम्न में से किस वर्ष में पारित किया गया था? तो उन्नीस सौ बहत्तर। दसवां है जैव विविधता समृद्ध क्षेत्र है तो उष्णकटिबंधीय क्षेत्र। लघुतरीय प्रश्नों को मतलब अति लघुतरीय प्रश्न है, तरंग या लहर क्या है? तो सागरीय जल के क्रमिक रूप से उठने व गिरने की क्रिया को तरंग कहा जाता है।
बारह है, जैव विविधता क्या है? तो जैव विविधता का संबंध पौधों के प्रकार, प्राणियों तथा सूक्ष्म जीवाणुओं से है, उनकी अनुवांशिकीय और उनके द्वारा निर्मित पारितंत्र से है। संसार में असीमित प्रकार के जीव हैं। अब है यहाँ लघु उत्तरीय प्रश्न। तो तेरह नंबर क्वेश्चन है, उस्तादर्शन वक्र क्या है? तो यह संपूर्ण भूतल के धरातल के सामान्य स्वरूप की रूपरेखा को दर्शाने वाला औसत चक्र ही उच्चतादर्शन वक्र कहलाता है। इसमें औसत समुद्र तल से ऊंचाई एवं गहराई के समान स्वरूप को महत्ता दी जाती है। चौदह है, हॉट स्पॉट से आप क्या समझते? तो ऐसे क्षेत्र जो जैव विविधता की दृष्टि से अधिक संकट में है, उसमें संसाधनों को उपलब्ध कराने के लिए अंतर्राष्ट्रीय संरक्षण आई यू सी एन ने जैव विविधता हॉटस्पॉट क्षेत्र के रूप में निर्धारित किया है। दीर्घ उत्तरीय प्रश्न है, महाद्वीपीय मग्न तट क्या है? मानव के लिए इसका क्या महत्व है? तो महाद्वीपीय के चारों ओर सागरीय तट का वह भाग जो जलमग्न है तथा 100 से 100 मीटर तक गहरा होता है तथा जिसका समुद्र की ओर ढाल प्रवणता एक या उससे कम होता है, महाद्वीपीय मग्न तट कहलाता है। यह महाद्वीपियों का ही भाग है। महासागरों में इसकी औसत चौड़ाई 80 किलोमीटर मानी जाती है, परंतु जिन तटों के किनारे पर्वत पाए जाते हैं वहाँ यह मग्न तट सकरा होता है। महाद्वीपीय मग्न तटों की रचना समुद्र तल के ऊपर उठने के कारण होती है। सागरीय अपरदन से भी इसका निर्माण होता है। महाद्वीपीय मग्न तट मानव के लिए अत्यंत उपयोगी है। यहाँ मछलियों के विशाल भंडार है। खनिज संपदा के दृष्टि से अत्यंत महत्वपूर्ण है। पेट्रोलियम, प्राकृतिक गैस तथा मैंगनीज यहाँ खनन किए जाने वाले महत्वपूर्ण खनिज है। और लास्ट क्वेश्चन है आपका, महासागरीय धाराओं की उत्पत्ति के क्या कारण है? तो महासागरीय धाराओं की उत्पत्ति के कारण सागर का जल हमेशा गतिशील बना रहता है। महासागरों में जल के एक निश्चित दिशा व मार्ग में होने वाले नियमित प्रवाह को धाराएं कहते हैं। तो पहला इसका कारण है अस्थायी पवनें। तो धरातल पर चलने वाली अस्थायी पवनें ही प्रत्यक्ष और अप्रत्यक्ष रूप से धाराओं को जन्म देती है, क्योंकि विश्व के अधिकांश धाराएं प्रचलित पवनों का अनुगमन करती है। दूसरा है तापमान में भिन्नता। तो विषुवत रेखा वर्ष भर सूर्य की किरणें लंबवत पड़ती है, इससे महासागरीय जल का तापमान बढ़ जाता है और उसका घनत्व कम हो जाता है। फलतः विषुवत जलधारा के रूप में जल में गति प्रारंभ हो जाती है। तीसरा है महाद्वीपों का आकार। तो धाराओं की प्रवाह दिशा पर महाद्वीपों के आकार तथा बनावट का भी गहरा प्रभाव पड़ता है। चौथा है जल की लवणता। तो सागरों का जल खारा होता है, अधिक खारे जल का घनत्व अधिक हो जाता है। प्रायः कम घनत्व वाले स्थानों से जल अधिक घनत्व वाले स्थानों की ओर बहता है। पांचवा है पृथ्वी की प्र, परिभ्रमण गति। तो सागरों में धाराओं का प्रवाह गोलाकार देखा जाता है। धाराओं के यह प्रकृति परिभ्रमण से जुड़ी हुई है। फेरल के नियमानुसार धाराएं उत्तरी गोलार्ध से दाईं ओर तथा दक्षिणी गोलार्ध में बाईं ओर मुड़ जाती है। तो बच्चों, ये जो Class 11th का WEEKLY TEST का आंसर की है वो JCERT द्वारा आज सुबह ही 7 बजे दिया गया है। इसको कॉपी में आप लोग जरूर नोट डाउन कर लीजिए और याद कर लीजिएगा, परीक्षा उपयोगी है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक आज्ञा दीजिए। जय हिंद, जय भारत।